इंडिया मार्ट की तरफ से दोस्तों एक हायरिंग आ रखी है जो कि बहुत ही बढ़िया हायरिंग है। एंड ये जॉब अपडेट जो है आज तक इंडिया मार्ट की बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट आई है। एंड जिस वैकेंसी पे इंडिया मार्ट जो है वो हायरिंग कर रहा है, ये बेसिकली एक कस्टमर सर्विस एसोसिएट की प्रोफाइल है जो कि आपकी non sales and non target वाली प्रोफाइल रहेगी। एंड जहाँ पे हर एक कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। एंड अगर आप स्पेशली एक पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे हो जिसमें आपको सेल्स का काम नहीं करना एंड एक परमानेंट फिक्स सैलरी आप चाहते हो कि आपको मिले एंड कोई कमीशन बेस्ड सैलरी आपको नहीं चाहिए, तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो है। बिकॉज आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी work from Home की जॉब के बारे में जो कि इंडिया मार्ट पे एक लेटेस्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस करी है। पार्ट टाइम जॉब है जिसमें आपका जो रोल रहेगा वो कस्टमर सर्विस एसोसिएट का रहने वाला है। प्रोग्राम की हाइलाइट्स देखें, यानी इस जो प्रोफाइल है इसके बारे में हाइलाइट्स में इन्होंने बताया हुआ है कि ये एक पार्ट टाइम भी एक प्रोफाइल होगी एंड एक फुल टाइम भी है, यानी कि टोटली आप पे डिपेंड करता है। आप इसे अगर पार्ट टाइम करना चाहते हो पार्ट टाइम भी कर सकते हो एंड अगर फुल टाइम करना चाहते हो फुल टाइम भी कर सकते हो। कम्प्लीटली आपकी लोकेशन से आपको काम करना है, यानी कि ऑल ओवर इंडिया आप कहीं के भी रहने वाले हो वहाँ से आप यहाँ पे काम कर सकते हो। कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है। एंड यहाँ पे आपको अपने हिसाब से, अपने ओन शेड्यूल के हिसाब से काम करना होगा। आप पे डिपेंड करता है, आपको मिनिमम यहाँ पे फोर आवर्स काम करना है पूरे होल डे में। अगर आप यहाँ पे पार्ट टाइम काम कर रहे हो तो सिर्फ चार घंटे आपको काम करना है, वो भी आप पे डिपेंड करता है। आपको उससे ज़्यादा करना है ज़्यादा भी कर सकते हो। एंड किस टाइमिंग्स पे वर्क करना है टोटली आप पे डिपेंड करेगा। पेमेंट आपको यहाँ पे वीकली पेमेंट मिलेगा एंड वो वीकली पेमेंट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ये लोग ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके अलावा आपको कुछ एडिशनल इंसेंटिव्स भी ये लोग प्रोवाइड करेंगे आपके पेमेंट के अलावा, यानी कि आपको जो इंसेंटिव्स मिलेंगे वो आपके पेमेंट से अलग होंगे एंड आपको एक फ़िक्स सैलरी ये लोग प्रोवाइड करेंगे। वो कितनी रहेगी वो सब चीज़ें यहाँ पे हम आपको क्लियर करेंगे आगे। उससे पहले इन्होंने यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि आपका एक वॉइस बेस्ड कॉलिंग प्रोसेस है, यानी कि कस्टमर सर्विस एसोसिएट की ये प्रोफाइल है जहाँ पे आपको सिर्फ कस्टमर की क्वेरीज को सॉल्व करना होता है। किसी तरह का भी कोई भी टारगेट की प्रोफाइल या फिर सेल्स की प्रोफाइल नहीं है। दूसरा, इन्होंने बताया कि आपको लैंग्वेज प्रेफरेंस के बारे में बताया, जो लैंग्वेजेस इन्होंने यहाँ पे बताई हुई हैं, हिंदी, इंग्लिश, गुजराती, मराठी, बंगाली, कन्नड़ा और मलयालम। इन लैंग्वेजेस में से किसी दो लैंग्वेज पे आपका कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए। तो दो कम दो लैंग्वेजेस के यहाँ पे आपको कॉम्बिनेशन में आपको रहेगा, जिसमें अगर आपको हिंदी इंग्लिश आती है तो बहुत बढ़िया बात है। उसके अलावा अगर आपको हिंदी इंग्लिश नहीं आती, कोई और लैंग्वेज आती है लाइक गुजराती मराठी आती है, तो भी आप कॉम्बिनेशन बना करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एंड बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है बिकॉज ऑलमोस्ट हिंदी इंग्लिश का कॉम्बिनेशन में मैक्सिमम लोगों को यहाँ पे रहेगा।
देन यहाँ पे इन्होंने क्लियरली बताया हुआ है आप लोगों को कि इस ऑनलाइन एसोसिएट प्रोग्राम के बारे में, यानी कि कस्टमर सर्विस एसोसिएट रोल के बारे में इन्होंने यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि आपका ऑनलाइन रहने वाली है सब चीज़ें, आपको ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कम्प्लीटली पार्ट टाइम है एंड आप इसे फुल टाइम करना चाहो वो भी कर सकते हो। देन आपको यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स आपका अच्छा चाहिए। देन आपको यहाँ पे लैपटॉप और डेस्कटॉप खुद का लगने वाला है, यानी कि अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है तो आपको परचेज़ करना पड़ेगा या फिर अरेंज कर लो कहीं से। देन यहाँ पे इन्होंने क्लियरली बताया हुआ है कि आप लोगों को यहाँ पे ना मिनिमम फोर आवर्स वर्क करना होता है। देन मैक्सिमम आप यहाँ पे एट आवर्स वर्क करते हो। तो यहाँ पे अगर आप मैक्सिमम जो अर्न कर सकते हो पंद्रह हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार तक पर मंथ आप लोग अर्न कर सकते हो। वो आपके कैलिबर पे डिपेंड करता है आप कितना यहाँ पे वर्क करते हो, कितने आवर्स यहाँ पे काम करते हो, उसके आउटपुट के हिसाब से आपको ये लोग यहाँ पे पे करेंगे। कितने से कितना मिनिमम से मैक्सिमम कितना अर्न कर सकते हो, तो पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच बीच में आप लोग यहाँ पे अर्न कर सकते हो। एंड क्लियरली बताया कि आप लोगों के आउटपुट पे डिपेंड करता है कि आप कैसा काम कर रहे हो, कितना क्वालिटी का कंटेंट, कंटेंट मतलब कितना क्वालिटी का काम जो है यहाँ पे करके दे रहे हो इस कंपनी को, उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे ये पेमेंट देने वाला है। देन इन्होंने बताया सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, दो तरह से सिलेक्शन प्रोसेस में स्टेप्स रहने वाले हैं। एक आपका जब आप फॉर्म भरोगे तो आपका शॉर्ट लिस्ट होगा, तो शॉर्ट लिस्ट होने के बाद आपको यहाँ पे एक एप्टीट्यूड टेस्ट क्लियर करना होता है। वो एप्टीट्यूड टेस्ट जब क्लियर कर देते हो देन आपको एक वीडियो असेसमेंट ये लोग बोलते हैं, वीडियो असेसमेंट भी क्लियर कर दोगे तो आपका डायरेक्टली यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट हो जाओगे एंड आप यहाँ पे काम करना स्टार्ट कर सकते हो। किसी तरह का कोई भी इंटरव्यू आपका नहीं होने वाला, सिर्फ टेस्ट क्लियर करना है एंड आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। देन कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लगने वाले हैं उसके लिए इन्होंने बताया हुआ है कि आप लोगों का एड्रेस प्रूफ जो है वो यहाँ पे लगेगा। एड्रेस प्रूफ में आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड जो है वो देना है। देन आपका आईडी प्रूफ लगेगा जिसमें आपको पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। देन बैंक डिटेल्स है, बैंक डिटेल्स में आप तीनों चीज़ों में से कुछ भी चीज़ यहाँ पे दे सकते हो, लाइक आपका कैंसिल चेक दे सकते हो, बैंक स्टेटमेंट दे सकते हो एंड पासबुक देख सकते हो। देन आपका पीएच या फिर अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हो तो उनको सर्टिफिकेट भी यहाँ पे देना पड़ेगा। देन आपको पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ जो है वो लगने वाला है, वो आपको यहाँ पे देना है। देन आपको अप्लाई कैसे करना है उसके लिए गूगल फॉर्म इन्होंने एक दिया हुआ है जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड comment बॉक्स पे भी मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग अप्लाई कर सकते हो। देन यहाँ पे कौन कौन कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकता है तो उसके लिए इन्होंने क्लियरली बताया हुआ है कि आप लोग जो है अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है बिल्कुल भी, यानी कि फ्रेशर हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और मैक्सिमम आपको अगर पाँच साल तक का एक्सपीरियंस है तो वो कैंडिडेट्स भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यानी कोई भी फ्रेशर एंड कोई भी एक्सपीरियंस वाला यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, सभी लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बहुत ही एक बढ़िया बात है।
देन मिनिमम क्वालिफिकेशन इन्होंने बताई हुई है, आपको मिनिमम ग्रेजुएशन बताया कि जो भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखी है, चाहे वो किसी भी कोर्स के अंदर किया हो, आप सभी लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, बहुत बढ़िया बात है। देन स्किल्स जो आपको रिक्वायर्ड है शॉर्टलिस्ट होने के लिए, वो इन्होंने बताया कॉलिंग का स्किल होना चाहिए, कस्टमर सर्विस का, कम्युनिकेशन स्किल आपके पास अच्छा होना चाहिए। देन दोस्तों यहाँ पे एनुअल सैलरी रेंज आप लोग देख सकते हो, वन लाख से लेकर के टू पॉइंट फोर्टी थाउजेंड जो है वो इन्होंने प्रोवाइड किया हुआ है। यानी कि मैक्सिमम आप लोग जो है यहाँ पे पंद्रह हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार के बीच में हर महीने में अर्निंग कर सकते हो। एंड यहाँ पे किसी तरह का भी कमीशन में ये लोग आपको पे नहीं करने वाले, परमानेंट एक सैलरी आपको ये प्रोवाइड करेंगे, जो कि किस रेंज में रहेगा वो इन्होंने क्लियरली बताया हुआ है। तो आगे आप पे डिपेंड करता है आप यहाँ पे कैसा वर्क करते हो, कैसा आउटपुट आप दे रहे हो कंपनी को। टोटली पार्ट टाइम रहेगा प्लस फुल टाइम भी रहेगा, तो आप फुल टाइम करते हो पार्ट टाइम करते हो, टोटली आप पे डिपेंड करता है। जो भी वर्क कर रहे हो, जो आउटपुट दे रहे हो कंपनी को, उसके अकॉर्डिंगली आपको पेमेंट देने वाली है कंपनी। एंड वो वीकली बेसिस पे आपके बैंक अकाउंट में ये लोग ट्रांसफ़र कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे जब आप स्क्रॉल अप करोगे तो यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ बताई हुई है कि ये जो पार्ट टाइम हायरिंग कर रहे हैं ये लोग, ये इस टाइम पे सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ये लोग हायरिंग कर रहे हैं, मेल्स कैंडिडेट्स के लिए ये लोग हायरिंग नहीं कर रहे। तो यहाँ पे जो भी फीमेल्स हैं वही इस फॉर्म को फिल करें। ऐसे ही ये लोग हमेशा जो हायरिंग करते हैं, इस प्रोफाइल में भी इन्होंने एक बार पहले भी हायरिंग की थी तो मेल्स कैंडिडेट्स सब एलिजिबल रखे थे, बट अभी फॉर द टाइम जो है थोड़े टाइम के लिए इन लोगों ने जो मेल्स कैंडिडेट है उसकी हायरिंग ये लोग नहीं कर रहे, सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स ये लोग हायरिंग कर रहे हैं इस पर्टिकुलर प्रोफाइल के लिए। तो यहाँ पे जो भी फीमेल्स हैं वही यहाँ पे अप्लाई करना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। इस तरह से आपको एक गूगल फॉर्म जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको आपकी बेसिक सी डिटेल्स जो है वो फिल करनी होती हैं। एंड ये जो फॉर्म है काफ़ी लेंथी फॉर्म है गूगल फॉर्म का, जहाँ पे आपको आपका जो नाम है सबसे पहले वो डालना है। देन इन्होंने यहाँ पे ना एक चीज़ क्लियरली मेंशन की हुई है, जो भी कैंडिडेट्स का ये गूगल फॉर्म से जो ये शॉर्टलिस्ट करेंगे उनको ये एक से दो दिन के अंदर अंदर मैक्सिमम जो है कॉन्टैक्ट करेंगे टेस्ट के लिए। तो आप लोग रेडी रहना, मैक्सिमम वन से टू डेज़ के अंदर अंदर आपको यहाँ पे इनकी तरफ से कॉन्टैक्ट हो जाएगा अगर आप शॉर्टलिस्ट होते हो। देन ये लोग इस टाइम पे इंग्लिश, हिंदी एंड गुजराती और मराठी वाले स्पीकिंग कैंडिडेट्स के लिए ही हायरिंग कर रहे हैं। अदर कैंडिडेट्स जो हैं जैसे कि जो कन्नड़ा था और मलयालम था, उनके लिए भी ये लोग की हायरिंग जो है इस टाइम पे स्टॉप हुई है। तो जो लोग हिंदी और इंग्लिश में यहाँ पे अच्छे हैं एंड गुजराती और मराठी बोलना जानते हैं वही लोग अप्लाई करें, and specially females. Google form में आपको आपका नाम भरना है सबसे पहले, देन आपको आपका ईमेल एड्रेस भरना है एंड मोबाइल नंबर भरना है। देन आपको बेसिक सी फर्दर डिटेल्स ये लोग पूछने वाले हैं, जहाँ पे आपको आपकी एज सबसे पहले ये लोग पूछेंगे। एज को आपको सिलेक्ट करनी है, कितनी एज है आपकी। तो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए एटीन अबव मिनिमम एज होनी चाहिए आपकी, तो वो मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दिया आपको। तो अकॉर्डिंगली आप अपनी एज सिलेक्ट कर सकते हो।
एज सिलेक्ट करने के बाद आप स्क्रॉल डाउन कर लेना। देन आपको आपका जेंडर पूछेंगे। जेंडर के बाद आपको क्या चीज़ डिस्क्राइब करती है बेस्ट वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। दो ऑप्शन है यहाँ पे, जिन दो ऑप्शन पे आपको जो भी बेटर लगता है वो आप चूज सक चूज़ कर सकते हो कि आप एक अनमैरिड हो या फिर मैरिड हो, उसके अकॉर्डिंगली जो भी आप हो वो आप चूज़ कर लो। देन आपका सी जी पी ए ये लोग मांग रहे हैं टेंथ का एंड ट्वेल्थ का कि आपने कितना परसेंटेज जो है वो अचीव किया था टेंथ स्टैंडर्ड के अंदर एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के अंदर। देन ये फर्दर जब आप इसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको कुछ और चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलने वाली हैं, जहाँ पे ये फर्दर आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे जिनको आपको आंसर देना पड़ेगा। जहाँ पे आपको सबसे पहले अपना हाईएस्ट डिग्री चूज़ करना है क्या है, देन ईयर ऑफ आपका ग्रेजुएशन कितना है वो आपको डालना है। एंड वो डालने के बाद आपको यहाँ पे बताना है कि अगर आप कोई ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हो तो आपका परस्यूइंग जो पास आउट ईयर होने वाला है वो कौन सा रहेगा, वो आपको यहाँ पे चूज़ करना है। आप उसको अगर चूज़ कर लोगे देन आपसे फर्दर ये लोग पूछेंगे कुछ डिटेल्स जो कि आपको यहाँ पे मेंशन करनी होती है। यानी कि अगर आप यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन अभी परस्यू कर रहे हो तो आपको पोस्ट ग्रेजुएशन पास कब होगी, ख़त्म कब होगी, वो सब चीज़ें मेंशन करनी है। देन आपको कितनी देर का एक्सपीरियंस हो चुका है अभी तक वो आपको यहाँ पे डालना होता है। अगर आप कम्प्लीटली फ्रेशर हो तो यहाँ पे एन ए मेंशन कर सकते हो, नॉट एलिजिबल, अदरवाइज फ्रेशर पे क्लिक कर सकते हो। देन फ्रेशर पे जब आप लोग क्लिक कर दोगे देन आपको यहाँ पे ये पूछेंगे कि आपकी जो प्रायर एक्सपीरियंस है वो कॉलिंग प्रोफाइल में है या नहीं, वो आप अकॉर्डिंगली चूज़ कर लो। देन आप फर्दर कभी इंडिया मार्ट के साथ आपने काम किया है या नहीं, वो चीज़ आपको बतानी है। देन आप लोगों को ये फर्दर पूछेंगे कि आपको कोई वर्किंग कहीं पे आपने पहले काम किया है या और अगर आप अभी जॉब ढूंढ रहे हो तो किस तरह का जॉब ढूंढ रहे हो, फुल टाइम अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो फ्रीलांसिंग की या फिर पार्ट टाइम ढूंढ रहे हो। देन पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो आप चूज़ कर सकते हो एंड आपको आपका सर्टिफिकेट भी डालना पड़ेगा। देन देन आपको यहाँ पे पैन कार्ड के लिए पूछा जाएगा कि इनको यहाँ पे पैन कार्ड भी आपको बताना है कि है या नहीं। अगर नहीं है तो इन प्रोसेस है तो डाल सकते हो। बैंक अकाउंट का भी सेम रहेगा। देन आपको आपका लैपटॉप और डेस्कटॉप का रहेगा कि लैपटॉप और डेस्कटॉप है तो वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। देन उसके बाद आपको इंटरनेट का बताना है कि इंटरनेट के बारे में। देन आपको ये आपकी लैंग्वेजेस के बारे में पूछेंगे कि कौन सी लैंग्वेजेस के बारे में आपको यहाँ पे रीड रीड हो गया, राइट हो गया, प्लस स्पीक फ्लुएंटली, तो आपको टिक करना है अकॉर्डिंगली जो लैंग्वेजेस में आप कंफर्टेबल हो, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, गुजराती। देन यहाँ पे इन्होंने पूछा हुआ है आपसे कि आप part time non sales calling profile के बारे में अंडरस्टैंड करते हो ना, तो आपको यहाँ पे येस पे क्लिक कर देना है। देन आप कितने आवर्स यहाँ पे अपने डेडिकेट कर सकते हो वो आपको यहाँ पे चूज़ करना है। देन मंथली आप कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो इस प्रोग्राम से, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, आप सिंपली यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक मैक्सिमम, यानी ट्वेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मैक्सिमम पे क्लिक कर सकते हो। देन यहाँ पे आपका सिलेक्शन जब हो जाता है एंड जब आप यहाँ पे काम करना स्टार्ट करोगे, फर्स्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए आपको ये लोग ट्रेनिंग देंगे। देन ट्रेनिंग के बाद ही आपका काम स्टार्ट होता है। तो उसके बाद इन्होंने यहाँ पे एक आपको पूछा हुआ है एनजीओ के बारे में कि कभी आपने एनजीओ में काम किया है या नहीं।
तो देन आपको इनको लीव करना है तो आप लीव भी कर सकते हो। देन आपको सिंपली सबमिट कर देना है। जब सबमिट कर दोगे तो आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा एंड विद इन वन और टू डेज़ के अंदर अंदर मैक्सिमम अगर आपका सीवी शॉर्टलिस्ट होता है, ये गूगल फॉर्म शॉर्टलिस्ट होता है, तो आपको जो है ये लोग यहाँ पे कॉन्टैक्ट करेंगे एंड आपका टेस्ट लिया जाएगा। टेस्ट क्लियर कर दोगे, वीडियो असेसमेंट रहती है वो भी क्लियर कर दोगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा एंड आप जो है यहाँ पे एक पार्ट टाइम जॉब में इंडिया मार्ट के साथ काम करना स्टार्ट कर दोगे।
सो, दोस्तों जॉब अपडेट्स में बस इतना सा ही अपडेट्स है एंड अगर आपको जॉब अपडेट के बारे में कुछ भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हो, हम आपकी क्वेरी सॉल्व कर देंगे। एंड इसी तरह से अगर जॉब अपडेट्स चाहते हो रेगुलर बेसिस पे मिलते रहे तो हमारे साथ हमारे इस यूट्यूब चैनल पे ज्वाइन कर ले, सब्सक्राइब कर दे चैनल को। एंड WhatsApp Group भी है, वहाँ पे भी हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम आपसे मिलेंगे कल एक नई वीडियो में एक नई वीडियो के अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।